नमस्कार साथियों, मैं सुरेश स्वदेशी। ये जो वीडियो लेकर आया हूँ आज, ये रिलेटेड है इंस्ट्रक्शंस इन, इन School, अर्थात एक School में बच्चों के साथ कैसे इंग्लिश में बात की जाए, क्लासरूम में कैसे बच्चों से बात की जाए, इन्हीं सब के बारे में कुछ छोटे-छोटे सेंटेंसेस हैं, फ्रेजेस हैं इंग्लिश के, जो हमें जानना चाहिए। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सब वोकेबुलरी इंप्रूवमेंट की बात होती है, जहाँ कॉन्फिडेंस की बात होती है कि हमें हेजिटेट नहीं करना है जब भी हम इन सेंटेंसेस को यूज करें तो एक कॉन्फिडेंस लेवल के साथ, और जैसा मूड वो सेंटेंस का है, वो जैसा हमें जेस्चर्स जो हाव भाव बनाने के लिए कहता है, हमें वैसे ही हाव भाव के साथ हमारे फेशियल एक्सप्रेशंस जो हैं उनको वैसा ही बनाते हुए हमें बड़े कॉन्फिडेंस के साथ इनको बोलने का प्रैक्टिस करना चाहिए, ताकि हम क्लासरूम के भीतर या School के अंदर हम अपने आप को एक बेहतर टीचर, एक बेहतर स्पोक स्पोक्स पर्सन बना पाएँ। इसी प्रयास के साथ ये वीडियो आपके साथ है। तो चलिए जानते हैं छोटी-छोटी बातें, फ्रेजेस, सेंटेंसेस, कैसे बात की जाए, कैसे उनको बच्चों को इंस्ट्रक्ट किया जाए, देखते हैं। सबसे पहले आ, हम बात कर रहे हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज का एक बड़ा अजीब सी स्थिति है, अजीब भी कहूँगा क्योंकि हमारे आ, यहाँ पर तो एक कॉमन वर्ड नमस्ते, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, खम्मा गणी, ऐसे बहुत सारे ग्रीटिंग जो सेंटेंसेज या फ्रेजेज हैं जो बोले जाते हैं और उसमें डे टाइम का कोई इम्पैक्ट नहीं आता, कभी भी हम यूज कर सकते हैं, वो सेम ही रहते हैं। लेकिन इंग्लिश के साथ थोड़ा सा यहाँ चेंज है कि डे के फेजेज जो होते हैं, डिफरेंट फेजेज होते हैं, उसके अकॉर्डिंगली उनको बोला जाता है। तो वो कैसे, कब कब क्या बोलना है, वो एक छोटी सी बात जो वैसे तो आप लोग परिचित होंगे, बट फिर भी मैं चाहूँगा डिस्कस करना। सबसे पहले मॉर्निंग जो होती है, मॉर्निंग में हम विश करते हैं बच्चों को, या बच्चे हमें विश करें, या हम किसी और को विश करें, अपने कलीग्स के साथ, अपने सीनियर्स के साथ, अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ करें, तो जो फ्रेज है इंग्लिश में वो होता है, होता है good morning, very good morning. आप इसमें बोल सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है मॉर्निंग के लिए। जनरली ये फ्रेज कब तक यूज किया जाना चाहिए, तो ये होता है कि जब से आप मॉर्निंग में उठते हैं तब से लेकर के आप नून टाइम जो 12 बजे से पहले पहले का दिन का टाइम होता है, उससे पहले आप मॉर्निंग यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट इज नून, तो good noon, very good noon आप यूज कर सकते हैं। इसके साथ वेरी लगा देंगे, वो आप पर डिपेंड करता है, वो और अच्छा लगता है। तो नून का टाइम जब डे टाइम में ट्वेल्व ओ क्लॉक का टाइम हो रहा हो, 12 बज रहे हो, तो उस समय हमें गुड नून बोलना है। इसका ज़्यादा गैप नहीं है, केवल 12 बजे ही बोलना है गुड नून, एग्जैक्ट टाइमिंग। इसके बाद जो है आफ्टरनून, मीन्स दोपहर के बाद का जो समय होता है उसे हम आफ्टरनून कहते हैं। जनरली ये इवनिंग तीन चार बजे तक का टाइम जो होता है उसे हम आफ्टरनून टाइम में कैलकुलेट कर लेते हैं, तो गुड आफ्टरनून या वेरी गुड आफ्टरनून।
उसके बाद में इवनिंग टाइम स्टार्ट हो जाता है, जो जनरली जो है पाँच छः बजे से लेकर के और ऑलमोस्ट आपका सात आठ बजे तक का या उससे आसपास का टाइम जो है जनरली बोल दिया जाता है। और इसको हम यूज़ करते हैं गुड इवनिंग, संध्या का टाइम, शाम का time, good evening, very good evening आप कह सकते हैं। उसके बाद आप जब सोने के लिए जा रहे हैं तो इसका मतलब है कि अब आप रात्रिकाल जो है आप प्रारंभ कर चुके हैं, अब सबका सोने का टाइम डिफरेंट हो सकता है, तो वो जब से स्टार्ट हो रहा है तब से ही आप इसे यूज कर सकते हैं, good night, very good night, तो वो आप ग्रीट कर सकते हैं। अगली जो बात मैं आपसे करना चाह रहा हूँ वो मॉर्निंग ग्रीटिंग्स जो हम कर रहे हैं वो कैसे कर सकते हैं उनको जानने का है, वो कैसे कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, जैसे आप मिलते हैं किसी से, अब ये डे टाइम में आप जब भी मिल रहे हैं तो जनरली जैसे स्कूल्स में मॉर्निंग टाइम में मिलते हैं तो हम इसको कह सकते हैं। तो आप जो एक कॉमन वर्ड है वो सबके लिए यूज कर सकते हैं, hello everyone, good morning everyone, इस टाइप का आप फ्रेज कॉमन यूज कर सकते हैं। आप कह सकते हैं हेलो एवरीबडी, तो हेलो एवरीवन, हेलो एवरीबडी। उसके अलावा आप कह सकते हैं हेलो स्टूडेंट, जैसे आप बच्चों से बात कर रहे हैं, स्टूडेंट से बात कर रहे हो तो you can say hello students, good morning students, similarly. उसके अलावा हेलो my dear students, आप थोड़ा सा और जो पोलाइट वे में आना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं hello dear students, hello my dear students. उसके अलावा आप बच्चे का सीधा नाम यूज कर सकते हैं, तो आप कह सकते हैं जैसे सपोज किसी बच्चे का नाम प्रत्यूष है तो आप कह सकते हैं हेलो प्रत्यूष, how you, तो आप यूज कर सकते हैं हेलो और बच्चे का नाम। उसके अलावा अगर आप थोड़ा सा इंडियन में आना चाहते हैं तो you can use, आप यूज कर सकते हैं नमस्ते टू ऑल, सभी को नमस्ते, जो हिंदी में हम कह देते हैं, इंग्लिश में हम कह सकते हैं नमस्ते to all. Apart from that good morning everyone आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं गुड मॉर्निंग एवरीबडी कह सकते हैं, आप गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कह सकते हैं, आप good morning my dear students कह सकते हैं, आप गुड मॉर्निंग बच्चे का नाम लेकर के कह सकते हैं। तो so many patterns are there, बहुत सारे तरीके हैं आपको बच्चों को विश करने का, अपने फ्रेंड्स को, कलीग्स को विश करने के लिए। तो आप ये, ये मैंने मॉर्निंग का बताया, आप ये डे के जो बाकी के जो फेजेज हैं उनमें भी आप इसी तरीके का पैटर्न यूज करके इंग्लिश में बोल सकते हैं कॉन्फिडेंस के साथ। Good morning teacher, madam, sir, बच्चे अगर आपको ग्रीट कर रहे हैं तो वो इस तरीके से कुछ बात कर सकते हैं। आप भी कह सकते हैं good morning sir, good morning teacher, good morning madam. तो ये जनरल सेंटेंसेज हैं। गुड आफ्टरनून टीचर, गुड बच्चे जब जाते हैं तो वो बोल के जाते हैं, हम भी उनसे बात कर सकते हैं। Good morning children, good morning students, good morning name आप यूज कर सकते हैं। तो ये जो फ्रेजेज हैं ग्रीटिंग्स के वो हैं, आप कॉन्फिडेंस के साथ इनका यूज करें और आगे बढ़ें। इसके अलावा जो अगर हम इसी कन्वर्सेशन को, इसी डायलॉग को आगे बढ़ाना चाहें, इसी बातचीत को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो हम बच्चों से आगे पूछ सकते हैं how you children, बच्चे जवाब दे सकते हैं I am fine. आप उनसे कह सकते हैं how are you guys and girls. Guys means boys, girls means girls का ये जो कॉलोक्वियल यानी बोलचाल की भाषा की टर्म्स है, तो आप ये भी यूज कर सकते हैं how you how are you guys and girls, तो uh, एक कॉमन फ्रेज है, आप यूज कर सकते हैं। How are you students, ये भी आप यूज कर सकते हैं। रिटर्न में जवाब आपको देना है या आपको सुनना है तो क्या आ सकता है, we are fine thank you, what about you, तो I am also fine thank you. तो एक जनरल बात होती है जो हमें यूज करना चाहिए, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन के साथ हो, कुछ जेस्चर्स जो आपके फेशियल एक्सप्रेशंस हैं वो भी इसके साथ विजिबल होने चाहिए। उसके अलावा बच्चा आपके क्लास में आ गया, School में आ गया, तो आप कह सकते हैं welcome to the class, welcome to the school children. तो ये कॉमन फ्रेज है, आप यूज कर सकते हैं। जब बच्चा छुट्टी में जाता है, छुट्टी का टाइम हो जाता है, तो आप उस समय कह सकते हैं now pack up your bags. बच्चा मूव कर रहा है तो आप कह सकते हैं make a line and walk in a queue और लाइन। क्यू मीन्स कतार या लाइन बीस कतार होती है, तो जब बच्चों को आप लाइन बना करने के लिए कह रहे हैं तो आप कह सकते हैं make a line and walk in a queue और लाइन, तो that is there, आप यूज कर सकते हैं। आप बच्चों को आ, किसी पर्टिकुलर साइड से निकालना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं go from, go from this side, move from this side, तो गो, गो या मूव फ्रॉम this side आप यूज कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप बच्चों को चाहते हैं कि मना करना चाहते हैं कि यहाँ खड़े मत होइए या इकट्ठे मत होइए, तो आप कह सकते हैं don't assemble here, don't assemble there, तो आप ये यूज कर सकते हैं। असेंबल के अलावा एक जो और इसका synonym हो सकता है वो हो सकता है गेदर, मीन्स आप बच्चों को कह सकते हैं don't gather here, don't gather there. इसके अलावा जो हम बात आगे कर सकते हैं, जो कॉमन सेंटेंसेज हैं, जो कि असेंबली, जैसे प्रेयर असेंबली होती है, वहाँ हमें बहुत सारे जो कॉमन यूजेज वर्ड्स हमको यूज करने पड़ते हैं। तो एक सिंपली जो इंस्ट्रक्ट करने के जो काम में आते हैं, इंस्ट्रक्शंस देने के, वो होता है क्लासेस अटेंशन। अटेंशन मीन सावधान की स्थिति में खड़े हो जाना है। क्लासेस स्टैंड एट ईज, अगर बच्चे खड़ी पोजीशन में हैं तो आप उनके उसके लिए टर्म जब विश्राम की अवस्था की बात करेंगे तो आप उन्हें कहेंगे स्टैंड एट ईज। अगर बच्चे बैठे हुई स्थिति में हैं तो आप उनको कहेंगे क्लासेज सिट एट ईज। तो क्लासेस की जगह आप स्टूडेंट्स भी यूज कर सकते हैं, चिल्ड्रन यूज कर सकते हैं, कोई बड़ी बात इसमें कोई स्पेशल वो नहीं है, बट चूंकि वो क्लास फॉर्मेट में होता है, क्लास वाइज लाइन होती है, तो हम उस वे में क्लासेज यूज कर सकते हैं।
क्लासेज चिल्ड्रन या क्लास सेवन, आप आपके सभी क्लासेज को लाइन स्ट्रेट करने के लिए कह रहे हैं, सीधा बनाने के लिए, पंक्ति को सीधा करने के लिए कह रहे हैं, तो या फिर बच्चों को कह रहे हैं या फिर किसी पर्टिकुलर क्लास को कह रहे हैं, तो आप ऐसे कह सकते हैं classes make your line straight. अगर आप प्लूरल ले रहे हैं तो लाइंस आएगा, और चिल्ड्रन है प्लूरल है तो यहाँ आएगा मेक your line straight. और क्लास सेवन इंडिविजुअल कह रहे हैं तो आप कह सकते हैं make your line straight, class seven make your line straight. तो ये एक कॉमन जो इंस्ट्रक्शंस का जो पैटर्न होता है। उसके अलावा जैसे उनको हम प्रार्थना की स्थिति के लिए कह रहे हैं या उनको हाथ जोड़ने के लिए कह रहे हैं, आंखें बंद करने के लिए कह रहे हैं, तो हम कह सकते हैं join your hands and close your eyes, join your hands and close your eyes. तो ये सेंटेंसेज आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आप उस, उनको प्रार्थना की पोजीशन में आने के लिए कह रहे हैं तो आप कह सकते हैं मेक प्रेयर पोजीशन या कम इन प्रेयर पोजीशन। तो आप ये वाला भी कह सकते हैं कि प्रार्थना की स्थिति में आ जाएं या प्रार्थना की स्थिति बना लें। तो इस प्रकार के फ्रेजेस आप यूज कर सकते हैं। आप प्रार्थना के लिए ये भी कह सकते हैं get ready for the prayer, national anthem, Gayatri Mantra. तो आप कह सकते हैं get ready for the prayer, get ready for national anthem, get ready for Gayatri Mantra, get ready for, और भी अगर आप कोई एक्टिविटी कराते हैं तो you can use the terms like that. अगर आपको किसी बच्चे को आ, पुकार के आवाज लगा के बोलना है कि यहाँ आना है या जाना है कहीं, तो आप कह सकते हैं हे बॉय। अगर आप नाम जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नाम लगा सकते हैं यहाँ पर हे रोहित। और अगर आप नाम नहीं जानते तो आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं हे बॉय कम here, और hey boy go there, hey girl come here, hey girl go there. तो गो गो भी नहीं, इसकी जगह गौ बोले तो ज्यादा बेहतर एक प्रोनाउंसिएशन नजर आएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूं hey boy go there, hey boy come here. तो आप थोड़ा सा अपना स्टाइल भी अगर थोड़ा सा बना लें इस तरीके का तो बेटर इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन लगता है, बेटर इंग्लिश स्पीकिंग लगती है। अगर बच्चे क्लास में या लाइन में इधर उधर मूव कर रहे हैं, हिल रहे हैं, डुल रहे हैं या इधर उधर जा रहे हैं, तो आप उसके लिए ये ये वाला सेंटेंस या फ्रेज यूज कर सकते हैं, Anjali why are you moving here and there. तो आप ये कह सकते हैं Anjali why are you why are you moving here and there. तो इस तरीके का आप फ्रेज या सेंटेंस यूज कर सकते हैं। अगर सारे बच्चे हिल रहे हैं तो आप मूव कर रहे हैं या ज्यादा मूवमेंट हो रहा है तो आप ये वाला फ्रेज यूज कर सकते हैं, all of you stay still. आप सभी एक रुक जाएं, हिले डुले नहीं। तो आप हिले डुले नहीं के लिए जो फ्रेज है वो आप कह सकते हैं all of you stay still.
प्रेयर के असेंबली में जब बच्चों को आप कह रहे हैं कि लाइन वाइज, क्लास वाइज या हाइट वाइज आपको खड़े होना है, तो आप उनको ये वाला कमांड या इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं। Students stand class wise and height wise, तो ये आप उनको बोल सकते हैं। अगर बच्चों को आपको वन हैंड डिस्टेंस कराना है तो आ, या गैप करवाना है तो आप कह सकते हैं कीप वन हैंड डिस्टेंस या कीप वन हैंड गैप या मेंटेन वन हैंड डिस्टेंस या मेंटेन वन हैंड गैप। तो ये आप इंस्ट्रक्शन देके बच्चों को बोल सकते हैं। इसके लिए कुछ और फ्रेजेज हैं जो क्लासरूम में जब हम पढ़ा रहे होते हैं, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जब हमारा चल रहा होता है, तो उस समय हमें कौन-कौन से सेंटेंसेज या फ्रेजेज को कॉमनली हम यूज कर सकते हैं ताकि हम लगें कि हम, आ, हम इंग्लिश का यूज कर रहे हैं। तो देखिए, आप वर्ड चिल्ड्रन यूज कर सकते हैं, स्टूडेंट्स कर सकते हैं, इंडिविजुअल किसी बच्चे को बोल रहे हैं तो उसका नेम यहाँ लगा सकते हैं। तो आप कह सकते हैं children take out your Hindi book या children take out your Hindi notebook या students take out your Hindi notebook या बुक, या आप उनको मैथ्स का इंग्लिश का जो भी है वो आप अपना सब्जेक्ट यहाँ एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप स्टूडेंट बोल सकते हैं, आप चिल्ड्रन बोल सकते हैं। चिल्ड्रंस नहीं होता है, ये ध्यान रखना है हमको, चिल्ड्रन ओनली। स्टूडेंट्स प्लूरल है ही। इसके अलावा आप इंडिविजुअल किसी एक सिंगल चाइल्ड को बोल रहे हैं तो आप बच्चे का नाम भी बोल सकते हैं अगर आपको नाम पता है तो। तो आप ये वाले फ्रेजेस जो भी सब्जेक्ट की नोटबुक बुक आपको निकलवानी है तो आप सेंटेंसेज इस तरीके से यूज कर सकते हैं। Children take out your notebook, take out your Hindi notebook, take out your Hindi book, तो आप कह सकते हैं। इसके अलावा जैसे आपको चैप्टर टीचिंग करना है तो आप चाहते हैं कि आप पेज number ओपन करवाना चाह रहे हैं तो चैप्टर number ओपन ना करवाना चाह रहे हैं तो आप यूज कर सकते हैं चिल्ड्रन ओपन पेज number 120, या आप उनको कह सकते हैं चिल्ड्रन ओपन चैप्टर number 5। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है क्या ओपन करवा रहे हैं, तो आप अमेंडमेंट करते हुए इस तरीके के फ्रेजेज यूज कर सकते हैं। अगर आप किसी इंडिविजुअल बच्चे के नोटबुक आप अपने पास मंगवा रहे हैं या बुक मंगवा रहे हैं या नोट्स मंगवा रहे हैं या फाइल मंगवा रहे हैं, जो भी कुछ आप मंगवा रहे हैं तो आप यहाँ यूज कर सकते हैं। Hey Rahul, bring your maths notebook to me, या जो भी आप मंगवा रहे हैं वो यहाँ maths notebook, English notebook, English book, जो भी आपको ऐड करना है वो यहाँ चेंज कर सकते हैं और बोल सकते हैं। अगर बच्चे बहुत ज़्यादा शोर कर रहे हैं, साइलेंट नहीं हो रहे, तो आप उनको कमांड दें चिल्ड्रन कीप क्वाइट, और आप कह सकते हैं चिल्ड्रन कीप साइलेंस, या आप कह सकते हैं स्टूडेंट्स कीप क्वाइट, या आप कह सकते हैं स्टूडेंट्स कीप साइलेंस, या फिर इंडिविजुअल किसी बच्चे का नाम लेकर के भी अगर कोई एक बच्चा पर्टिकुलर शोर कर रहा है, नॉइज मेकिंग कर रहा है, तो आप उसे कह सकते हैं कि आ, कोई भी नाम लेकर के कि कीप क्वाइट और कीप साइलेंस।
इसके अलावा आप बच्चों को बात नहीं करने के लिए कहना चाहते हैं तो आप एक और फ्रेज है जो आप कह सकते हैं चिल्ड्रन don't talk. एक तो था कीप साइलेंस या कीप क्वाइट, दूसरा है चिल्ड्रन don't talk या स्टूडेंट्स don't talk. इसके अलावा जैसे आप किसी इंडिविजुअल बच्चे को, जैसा कि मैं कह ही रहा था, अगर आप किसी इंडिविजुअल बच्चे को कहना चाहते हैं तो जैसे ऐसा कह सकते हैं, hey Aaradhya keep quiet, why are you talking, क्यों बात कर रहे हो आप। तो आप जब ये कहना चाहते हैं तो इस तरीके का फ्रेज या सेंटेंस भी आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको किसी बच्चे को खड़ा होने के लिए बोलना है या बैठने के लिए बोलना है तो आप बैठने के लिए बोलना हो तो किंशुल सिट डाउन, या आप कह सकते हैं किंशुल स्टैंड अप। तो ये आप इंडिविजुअल बच्चे का नाम ले सकते हैं। और अगर आप सभी बच्चों को बोलना चाहें तो आप कह सकते हैं all of you sit down, all of you stand up. तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा कंडीशन में बात करना चाहते हैं। अगर आप किसी बच्चे को धमकी देना चाह रहे हैं कि अगर तुमने दोबारा बात करी तो मैं आपको तुम्हें दंड दूंगा या पनिश करूंगा, तो या तुम्हें दंड मिलेगा, तो इस तरीके से आप कह सकते हैं Sonit if you talk again I will punish you. अगर आपने दोबारा बात की तो मैं आपको दंड दूंगा। या आप कह सकते हैं Sonit if you talk again you will get punishment. अगर तुमने दोबारा बात की तो तुम्हें पनिशमेंट मिलेगा। तो ये आप सेंटेंस यूज कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे जो फ्रेजेज हैं या बच्चे सेंटेंस या फ्रेजेज यूज करते हैं वो उनको भी डील करना है। वो एक तो उनको इम्प्रूव करना है पहले तो कि दे वो करेक्ट बोलें, they should speak correctly. और दूसरा आपको भी पता होना चाहिए कि वो क्या बोल रहे हैं और फिर आपको क्या रिप्लाई करना है, या ऐसे हाथ का इशारा करना है तो हाथ वाथ के इशारे नहीं करने के बजाय हमें लैंग्वेज यूज करनी है, तो वो कैसे कर सकते हैं वो देखिए। जैसे बच्चे बोलते हैं कि मैं पानी पीने पानी पीने जा सकता हूँ, तो दो कंडीशन होती है, एक तो वो बाहर पानी पीने के लिए जाता है और एक वो अंदर ही बोतल से पानी पीता है, तो दोनों डिफरेंट सिचुएशंस हैं। तो जब वो बाहर जाएगा तो वो बोलेगा sir may I go to drink water sir, या may I go to drink water madam, क्या मैं पानी पीने बाहर जा सकता हूँ सर या मैडम। अब आपको कैसे रिप्लाई करना है, आप उसे या तो यस कहेंगे या नो कहेंगे। तो आप अगर यस यूज कर रहे हैं तो आप कहेंगे यस you may गो, और अगर आप उसको मना कर रहे हैं तो आप कहेंगे no don't go you may not. आप अगर उसको मना कर रहे हैं तो आप कहेंगे नो you may not, और अगर आप उसे यस कह रहे हैं तो यस you may गो। तो ये आपको ध्यान देना है। सेकंड, बच्चा अगर अपनी बोतल से क्लास में ही पानी पीना चाहता है तो वो आपसे पूछ सकता है may I drink water from my bottle sir, या वो कह सकता है sir may I drink water from my water bottle, या वो कह सकता है madam may I drink water from my water bottle. तो अब आप उसको आंसर यस और नो में देंगे। तो अगर आप यस में दे रहे हैं तो आप कहेंगे yes you you may go, और you may not go या आप उसे कहेंगे यस you may drink और आप कहेंगे yes you you may not drink no you may not drink तो ये आपको ध्यान देना है। आप उसी समय उसको जाने के लिए तो मना कर ही रहे, लेकिन साथ में वो खड़ा है, आप उसको बैठाना चाहते हैं तो आप कहेंगे इसे डाउन और और आगे आप उसमें जोड़ना चाहते हैं कि नहीं, अभी नहीं जाना, आपको कब जाना है वो भी आपको इंस्ट्रक्ट करना है तो आप कह सकते हैं go when the period is over अभी तो बैठ जाओ और जब पीरियड खत्म हो जाए तब चले जाना। तो आप उसे कह सकते हैं no you may not drink या you may not go sit down go when the period is over तो आप इस तरीके का बातचीत कर सकते हैं। एक और जो फ्रेज है, बच्चे जनरली बात करते ही हैं और कंटिन्यूसली हम पूरा डे उससे फेस टू फेस यही देखने को मिलता है। Sir may I go to washroom या madam may I go to washroom तो आप उसको या तो यस कहेंगे या डिनाई करेंगे, मना करेंगे। तो यस अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो यस you may गो बच्चा ये भी आपसे पूछ सकता है, sir may I go to toilet और बच्चा पूछ सकता है, madam may I go to toilet तो आपको या तो यस में कहना है या नो में कहना है। तो नो में कहते हैं तो आप कहेंगे no go in the next period और रेसेस और इंटरवल आप उससे कह सकते हैं अगले पीरियड में जाना, या आप उससे कह सकते हैं इंटरवल में या लंच में या रेसेस में जाना। तो रेसेस, इंटरवल या लंच टाइम जो भी आप बोलना चाहें, कंफर्टेबल हो आप बोल सकते हैं। और आपको नया वर्ड लेना हो तो रेसेस ले सकते हैं, रेसेस का मतलब इंटरवल होता है। तो आप उसे कह सकते हैं no go in the next period, go in the recess, go in the interval. तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या यूज करना चाह रहे हैं, but you should try like that. बच्चे दिन भर पेंसिल शार्प करने के लिए पूछते रहते हैं क्लास में, उसको पैना करने के लिए पेंसिल को। तो देखिए उसमें शार्प वर्ड है तो आपको ध्यान देना है। तो वो आपसे पूछेगा may I sharp my pencil sir, may I sharp my pencil madam. तो या वो पहले इनको पहले यूज करता कर सकता है, sir may I sharp my pencil, या वो कह सकता है madam may I sharp my pencil. तो आप उसे या तो यस में आंसर देंगे या नो में। तो आपको if you are answering in yes, अगर आप यस में आंसर दे रहे हैं तो ये आप कहेंगे यस शार्पन, ये शार्पन ई एन ओ लगाना, शार्पन, यस शार्प या शार्पन, तो आप ये वाला टर्म यूज करेंगे। बच्चे कई बार दिन भर एक्सचेंज चलता रहता है, वो उसको शेयर करता है पेंसिल में पेंसिल ले लूं, पेंसिल दे दूं, तो या बुक दे दूं, बुक ले लूं, नोटबुक दे दूं, नोटबुक ले लूं, जो भी चेंज चलता रहता है। तो वो बच्चा आपसे पूछेगा sir may I take pencil from, नाम बोल सकता है, या वो ये भी कह सकता है sir may I give pencil to. तो आप उसे यस और नो में आंसर देंगे और बोलेंगे, अगर आप नो कह रहे हैं, नो ब्रिंग your own, आप अपने एक लेकर आया करें।
Sharing is not allowed means अदल बदल करना अलाउड नहीं है। तो आप इस तरीके से कह सकते हैं, बच्चा आपसे पूछता है may I take pencil from Rohit no bring your own sharing is not allowed sit down तो ये आपकी कमांड्स हो सकती हैं इंस्ट्रक्शंस हो सकते हैं। बच्चे दिन भर रोते हैं जूनियर क्लासेस में तो ये बड़ा इश्यू है तो आप उसकी बात कर सकते हैं। अगर कोई रो रहा है तो आप उस बच्चे को पूछ सकते हैं वाई आर you crying बेटा? या उस बच्चे का नेम आप ले सकते हैं why are you crying Ronit calm down और don't cry चुप हो जाओ रोनो रो, रोइए मत या चिल्लाइए मत या लाइक that so ये इंस्ट्रक्शंस आपके इस वे में हो सकते हैं। इसके अलावा जैसे बच्चे को आप कुछ एक्टिविटी बोर्ड पे या स्क्रीन पे करवा रहे हैं तो आप उनको वो ध्यान नहीं दे रहे तो आप उनको इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं look at the board children look at the board या आप कह सकते हैं look at the screen watch the TV अगर आपने टीवी में कोई प्रोग्राम चला रखा है या स्क्रीन पर चला रखा है तो आप कह सकते हैं watch the TV watch the screen carefully additional words आप यूज़ कर सकते हैं। अगर बच्चे ध्यान से आपकी बात नहीं सुन रहे या प्रोजेक्टर का कुछ नहीं सुन रहे हैं या टीवी पे कुछ नहीं सुन रहे हैं तो आप उनको कह सकते हैं लिसन केयरफुली और लिसन टू मी तो ध्यान से सुनिए या ध्यान से देखिए। बच्चे अगर बुक में <clears throat> आप कोई एक्टिविटी करवा रहे हैं और वो आप कोई देख नहीं रहे हैं, या आप उनको इंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं कि अब आप बुक में देखिए तो आप उनको कह सकते हैं look look into your book यहाँ आर और लगाना है। Look into your book look into your notebook check your book check your notebook तो आप उनको इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं इस तरीके से। अगर आप बच्चों को कुछ डिक्टेट करवा रहे हैं, बोल करके कुछ लिखवाना चाहते हैं तो आप उनको कह सकते हैं write what I say wrote या फिर आप कह सकते हैं राइट what I speak देखिए, वापस मैं बोल देता हूँ write what I say write what I speak तो आप इस तरीके का सेंटेंसेस यूज़ कर सकते हैं। तो आ, ये कुछ सेंटेंसेस और फ्रेजेस थे आपको आ, काफ़ी हेल्प मिलेगी इनको यूज़ करके। थोड़ा कॉन्फिडेंस बना के रखिए और यूज़ करना स्टार्ट करिए। And thank you very much for watching this video.